Hello grade 4th, how are you? I am your EVS teacher Soni. Today we will start our new chapter, chapter 10, from, fresh from the field. इसका मतलब होता है मैदान से ताज़ा। Agriculture is the main occupation of the India. जो खेती बाड़ी है वो हमारे देश की, इंडिया की मेन कारोबार होता है खेती बाड़ी का। In this chapter let us learn how crops are grown. इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि कैसे जो फसलें हैं उगाई जाती हैं। Okay, let's start. Germinate of the germination of seeds. Germination मैंने होता है अंकुर करना या उगाना। किसको? सीड को, सीड को मीन्स बीज को। Ben love to eat cherries. जो बैन है वो चेरीज खाना बहुत पसंद करता है। But he had a bad habit, पर उसकी एक बैड हैबिट भी है, जैसे कि बुरी आदत है। He hated to throw the seeds in the dustbin. उसको डस्टबिन में उसकी जो सीड्स होते हैं, उसके जो बीज होते हैं, उसको फेंकना अच्छा नहीं लगता। When his mother was not looking, जब उसकी मदर उसकी तरफ देख नहीं होती तो then he spat a cherry seed out of the window. तो वो क्या करता है, उस चेरी सीड को बाहर विंडो के बाहर लगा देता है, यानी कि उगा देता है। ठीक है, बाहर फेंक देगा, यानी कि उगल, उगलना, उगा देता है वहां पे। Sadie was the name of the cherry seed that Ben spat out. Sadie जो है, इसने जो बैन क्या है, बैन ने क्या किया है, जो चेरी की सीड होती है उसका नाम सैडी रख दिया है। ठीक है, as soon as Sadie landed on the ground, जल्दी से उसने क्या किया है, ग्राउंड में सैडी को ग्राउंड में लगा दिया है। A dog stamped on it. Then under the, जो डॉग है उसने उसके ऊपर स्टैम्प कर दी है। स्टैम्प मीन्स मोहर लगा दी है कि ऐसे पंजों से। Under the ground Sadie Sadie went away from the scorching heat of the sun. वो कह रहा है अंडर द ग्राउंड, ग्राउंड के अंदर जो Sadie went away from the, क्या होता है, जो सीड होता है वो ग्राउंड के अंदर चला गया है, क्योंकि उसको अंदर दबा दिया है। क्यों? क्योंकि वो जो स्क्रॉचिंग मैंने होता है बहुत तेज, मीन्स जला कर राख कर देने वाली हीट जो होती है सन की, उससे बचने के लिए। ठीक है, द हीट वॉज अनबियरेबल, जो गर्मी होती है, जो सन की हीट है वो असहनीय है, ये कि बर्दाश्त नहीं होती, असहनीय, अनबियरेबल।
And the Seedy needed water जो बीज है उसको क्या चाहिए? पानी चाहिए। The gardener must have read its mind जो गार्डनर होता है, जो हमारे माली होता है, जो भी इसकी देख रेख करता है पेड़ पौधों की, उसको ये सब पता है। But because what trickled down the soil उसको पता है कि क्या उसने धीरे धीरे क्या किया वाटर दिया है किसको पानी में मिट्टी में, कैसे ट्रैकल्ड से, यानी कि बूंद बूंद टपका कर ठीक है? ट्रैकल्ड मैंने होता है बूंद बूंद, कोई भी लिक्विड चीज़ को जब हम बूंद बूंद टपकाते हैं उसको बोलते हैं। सेटिस्फाइंग सीडी किसको सेटिस्फाई करने के लिए सीडी को, जो हमने बीज उगाया है उसको। Happy and the content Seedy went off to sleep अब क्या है? सीडी क्या है? सो गया है। The next day dawned the and behold what did Seedy see? He had a small green sprout. He had a small green uh, sprout emerging out of his head. अगले दिन क्या होता है? डोन मैंने होता है लगा हुआ। क्या एंड बिहोल्ड मैंने देखना, ठीक है, लगा हुआ देख लगा हुआ है और देखा क्या? What did C D see अब सी डी ने क्या देखा कि उसके ऊपर क्या है? ग्रीन कलर का स्प्राउच जो ऊपर से उगते हैं ना, जैसे कोई भी सीड होता है उसके ऊपर से थोड़ा सा उगता है, उसको बोलते हैं स्प्राउच ठीक है। अमरीजिंग मैंने होता है उभरा हुआ आउट ऑफ़ his head उसके हेड पर, ठीक है। Then Seedy wanted the sprout to sprout to gradual gradually grow bigger so that he could see what was happening in the outside of world. जो सीडी था वो भी देखना चाहता था कि स्प्राउट होने के बाद और बड़ा होना चाहता था और वो भी क्या देखना चाहता था? बाहर की दुनिया को क्या हो रहा है, ठीक है। अ फ्यू डेज लेटर थोड़े दिनों बाद his green sprout had become a small stem जो उसकी ग्रीन स्प्राउच था वो क्या हो गया? स्मॉल स्टेम बन गई, ठीक है। And had broken through the ground जो कि ग्राउंड के ऊपर से निकली, यानी कि ग्राउंड को तोड़कर ऊपर निकल गई। The sprout grew towards the sunlight अब स्प्राउच को क्या चाहिए था? सनलाइट चाहिए थी। And help Seedy Seedy grow जो कि सीडी को बड़े होने में मदद करती। Soon Seedy even had a few pretty leaves अब क्या हो गया? सीडी के ऊपर थोड़े से पत्ते, प्रीटी पत्ते, मैंने नाजुक नाजुक से जो पत्ते होते हैं वो उगाए हैं।
The birds saw the tasty green stem. Birds ने क्या देखा कि एक ग्रीन टेस्टी सी ग्रीन स्टेम है और लीव्स हैं। And wanted to eat them, और उनको खाना चाहते थे वो। But there was no way they could pull Seedy out. इसका कोई इलाज नहीं था, कोई इसका मतलब रास्ता नहीं था कि वो सीडी को बाहर निकाल सके। ऐसा क्यों? Why what? Do you know why? Well, Seedy had grown roots now. अब क्या था, जो सीडी था उसकी भी अब रूट्स आ चुकी थी, ठीक है, वो ग्राउंड के नीचे भी उतना ही फैला हुआ था। As days rolled it into months and months into years. जो दिन थे वो किसमें बदल गए हैं? मंथ में, महीनों में। जो महीने थे वो सालों में बदल गए हैं। अब क्या हुआ? Seedy slowly grew from a baby plant into a sturdy, ठीक है, तो वो क्या हो गया, अब वो छोटे से बीबी बेबी प्लांट से धीरे धीरे कर कर छोटे से बेबी प्लांट से अब क्या बन गया, वो स्टर्डी बन गया है। इसका मतलब होता है ताकतवर बन गया है। Young plant and the finally young plant बन गया, ताकतवर बन गया है अब। And finally a strong and beautifully cherry tree. अब वो क्या बन गया है, बहुत सुंदर सा, स्ट्रॉन्ग सा, मजबूत सा क्या बन गया, चेरी ट्री बन गया। So many years ago, when Ben spat the seed out of the window, जब बहुत सालों पहले बेन ने उस सीड को बाहर की तरफ लगाया था, तो little did he little did he know that inside Seedy lay a baby plant. उसको थोड़ा सा ये पता था कि इस सीड में क्या होता है, एक बेबी प्लांट, ठीक है। Okay, now now we will see how did Seedy change into a cherry tree. अब देखेंगे कि जो सीडी था वो चेरी ट्री में कैसे कन्वर्ट हुआ। Let's see if we get the sequence of the events right. देखिए सबसे पहले क्या है, Seedy lay under the ground. Seedy को जो था, यानी कि जो बीज था, उसको क्या किया, ग्राउंड के नीचे लगाया गया, ठीक है। The gardener gave Seedy water. Gardener ने क्या किया, उसको पानी दिया। गार्डनर कौन होता है, माली, जो पेड़ पौधों की देखरेख करता है, ठीक है। A sprout grew out of Seedy out of Seedy's head. थोड़ा सा क्या हुआ, ये स्प्राउट, जैसे हम uh, हम भी अपने डाइट में लेते हैं स्प्राउट फूड, वैसे ही, ठीक है, ग्रेन्स वगैरह उगाते हैं ना, इसी वजह से उनको हम खाते भी हैं एज ए डाइट के तौर पर। हम्म, ऐसे ही ये देखिए स्प्राउट निकल आया इसके।
Then a shoot grew out of the seed's head. यहाँ से छोटा सा निकला है इसमें। सीडी स्प्रॉच रूट्स। अब क्या हो गया इसमें, क्या हुआ, रूट्स भी आनी शुरू हो गई हैं, है ना, सीडी में। The shoot broke break broke through the ground and seed received sunlight. अब क्या हुआ, ये थोड़ा सा ग्राउंड को तोड़कर बाहर निकल आया है। अब ये इसमें क्या आ गई है, वो सनलाइट लेना शुरू कर रहा है। Seed grew into a young plant. अब ये क्या हुआ, यंग प्लांट के रूप में कन्वर्ट हो गया, like this way, first step, second, third, fourth, fifth, six, ऐसे इस वे से ग्रो अप हो गया, ठीक है। The seed grew into a young plant. अब ये यंग प्लांट के तौर पर ये देखिए ग्रू हो गया, उग गया। मैनी इयर्स लेटर, बहुत सालों बाद क्या हुआ, seed become a beautiful cherry tree. जो सीडी था एक बहुत सुंदर सा चेरी ट्री बन गया, ठीक है। Then this journey of seed from a seed to tiny plant is known as a known as a germination, ठीक है। ये जो जर्नी होती है कि ये यात्रा मीन्स एक सीड से लेके एक ट्री बनने तक की ये जो यात्रा है, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, germination. Germination literally means to begin to grow. इसका जर, जो germination होता है इसका मतलब होता है शुरू से लेके उगने तक, बड़े होने तक, ठीक है। Different types of the seeds need different amount of the water and the sunlight, different soils types and the different temperatures conditions to the germination. वो कहता है अलग अलग जो सीड्स होते हैं, जो अलग अलग बीज होते हैं, उनको अलग अलग पानी चाहिए होता है। किसी सीड को ज़्यादा पानी चाहिए, किसी को कम पानी चाहिए, और किसी को ज़्यादा सनलाइट चाहिए होती है, किसी को कम सनलाइट चाहिए होती है। ऐसे अलग अलग मिट्टी के भी टाइप्स होते हैं, सोल्स के भी टाइप्स होते हैं, और अलग अलग टेम्परेचर भी इस चीज़ को मैटर करता है कि germination कैसे हो, ठीक है। Then the farmers are expert in this. जो फार्मर होते हैं या जो गार्डनर होते हैं वो इस चीज़ में एक्सपर्ट होते हैं, ठीक है, कि उनको पता होता है किस सीड को कितना पानी चाहिए या कितना टेम्परेचर या सॉइल चाहिए, ठीक है। They study all these factors before growing crops. वो वो इन सब चीज़ों को जान लेते हैं, पढ़ लेते हैं उनके बारे में कि किस क्रॉप को, कि किस खेती को, फसल को कितनी क्या क्या चीज़ें चाहिए। फैक्टर्स क्या आ गए इसमें, फैक्टर्स जैसे amount of water, sunlight, soil and temperature. These are the factors of growing crops. Okay, now okay, you will read this properly. Bye.